हेलो दोस्तों, इस सेशन को स्टार्ट करने से पहले मैं आपको कुछ बताना चाहता हूँ। इस वीडियो में जो भी हमने ये फाइल बनाई है, जो भी हमने डेवलपमेंट किया है, उसमें मैं रीजन मेंशन करना भूल गया हूँ कि रीजन हमें रीजन डिफाइन करना पड़ता है, ठीक है। तो जब भी आप जैसे भी आप पूरी सीरीज़ को फॉलो करो, बट एंड में जहाँ भी मैं उसको एग्जीक्यूट कर रहा हूँ फाइल को, उसकी जगह आपको उसमें आपको एक एडिशन लाइन ये रीजन वाली ऐड करनी पड़ेगी। रीजन आपको अकॉर्डिंगली अपने हिसाब से डिफाइन करना है, क्या रीजन आप डिफाइन करना सकते हो। मेरे केस में बिना रीजन डिफाइन किए वो स्क्रिप्ट इसलिए चली क्योंकि मैं A W S C L I पे काम कर रहा था और मेरा रीजन उसमें ऑलरेडी कॉन्फ़िगर्ड था, तो इसलिए मेरे साथ ये इशू हुआ। मेरे साथ कोई इशू नहीं आया तो मैं उसको फिगर आउट नहीं कर पाया, बट आप लोगों के साथ ये इशू आया इसलिए मैं आपको बता रहा हूँ। आप देखो यहाँ पे मेरा ऑलरेडी कॉन्फ़िगर्ड था U S hyphen east hyphen one, ठीक है। तो इस चीज़ का ध्यान रखना और चलो फिर स्टार्ट करते हैं अपने सेशन को।
हेलो दोस्तों, welcome to my channel Inspiring Minds, this is Vishu. और इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि हम packer के थ्रू, packer जो एक टूल है उसके थ्रू हम कैसे A W S पे A M Is बना सकते हैं, मतलब अपनी इमेजेस बना सकते हैं। ठीक है, पिछली वीडियो में मैंने आपको बताया था कि packer क्या होता है, कैसे वो काम करता है, क्या नहीं करता है। ठीक है, अगर आपको नहीं पता है कि packer क्या होता है तो आप मेरी मैं आपको डिस्क्रिप्शन में अपनी वीडियो का लिंक दे दूंगा। इस वीडियो पे आने से पहले, इस सेशन पे आने से पहले आप उससे गो थ्रू हो जाइए, उसको गो थ्रू कर लेना, जिससे आपको आइडिया हो जाए कि एक्चुअली में packer है क्या। ठीक है, तो इस वी, उस वीडियो में मैंने बताया था कि हम एक एग्जांपल देखेंगे कि जिसमें हम A W S पे एक A M I बनाएंगे, एक इमेज बनाएंगे जिसके अंदर हमारा nginx installed होगा। ठीक है, तो वही चीज हम यहाँ पे करने वाले हैं। देखो, किसी भी ऑटोमेशन packer को करने के लिए, अगर देखो हमें packer से, मुझे मालूम है कि packer मेरा A W S के यूज भी होता है, packer मेरा एज्योर के लिए भी यूज कर सकता हूँ, packer मैं और भी क्लाउड्स के लिए यूज कर सकता हूँ। तो सबसे पहला क्वेश्चन मेरा ये अगर होता है कि packer को मैं कैसे बताऊं, packer सिर्फ एक टूल है, ठीक है, उसको मैं कैसे बताऊं कि वो A W S पे ही काम करे, कि वो इस वाली फाइल को A W S पे चलाए। तो सबसे पहला हमारा एक जो क्वेरी है वो ये है, how Packer would know to execute the queries on A W S environment. ठीक है, पहली क्वेरी तो ये हो गई। और दूसरी क्वेरी हमारी ये है कि जब आप अपने A W S में अकाउंट में आप लॉगिन करते हो, आप कुछ भी चीज सेटअप करते हो तो आप लॉगिन करते हो ना यूजर नेम और पासवर्ड के थ्रू। जब आप कंसोल पे जाते हो तो उसको यूजर नेम पासवर्ड के थ्रू लॉगिन करते हो। तो packer को आप कैसे यूजर नेम एंड पासवर्ड दोगे? क्या वो आपके यूजर नेम पासवर्ड पे काम करता है, या फिर packer क्या खुद मैनुअली you I interface खोलेगा और वहां पे जाके सब काम ऑटोमेट करेगा? क्या करेगा वो packer, कैसे आपके अकाउंट को लॉग इन कर पाएगा और कैसे आपके अकाउंट में चेंजेस कर पाएगा? तो बेसिकली packer जो है वो यूजर नेम पासवर्ड पे नहीं, packer को हमारा, तो दूसरा क्वेश्चन हमारा ये अगर होता है कि how Packer would know that आपका वो आपके अकाउंट से कैसे ऑथेंटिकेट करेगा। ठीक है, तो देखो packer जो है, आप जब कंसोल आप जब कंसोल A W S के कंसोल पे जाते हो, मैं आपको दिखा देता हूँ। जब आप A W S console पे जाते हो तो आप यूजर नेम और पासवर्ड के थ्रू लॉग इन करते हो, है ना। आपको यूजर नेम पासवर्ड चाहिए होता है, जैसे मैंने अभी लॉगिन किया था तो इसलिए मेरा लॉगिन नहीं मांगा, बट आपको यूजर नेम पासवर्ड चाहिए होता है ना लॉगिन करने के लिए, आपका अकाउंट है। तो ऐसे ही packer को क्या होता है, packer को आपके अकाउंट, packer जो है सी एल आई पे काम करता है, है ना, कमांड लाइन टूल है। तो उसको A W S account को एक्सेस करने के लिए किसी एक यूजर की एक्सेस की और सीक्रेट कीज चाहिए होती है, ठीक है। जैसे कि आपको अगर अपने A W S account में कुछ भी कराना है packer के थ्रू, तो आप क्या करोगे, आप एक यूजर बनाओगे, उस यूजर के क्रेडेंशियल जनरेट करोगे, जिसको packer के फॉर्म में हम बोलेंगे, जिसको हम बोलते हैं एक्सेस की एंड सीक्रेट की। आप वो दोनों चीजें जनरेट करोगे और वो दोनों चीजें आप packer को दोगे और बोलोगे कि ये दोनों चीजें हैं, इसके थ्रू आप इस ये यूजर है और इसके पास ये परमिशन है और ये उसके एक्सेस की एंड सीक्रेट कीज है, इसके थ्रू आप हमारे अकाउंट में लॉगिन कर सकते हो। तो ये प्रोसेस होता है कि packer इस तरीके से आपके अकाउंट को देख पाएगा, इसके इस तरीके से आपके अकाउंट में वो एक्सेस कर पाएगा। तो चलिए फिर हम पहले इस स्टेप से स्टार्ट करते हैं, ठीक है, कि पहले packer को कैसे पता लगेगा कि हमारा A W S का अकाउंट कौन सा है, ठीक है। दूसरी चीज, अगर आप packer से A W S पे काम कर रहे हो तो आपको A W S C L I आपके सिस्टम में इंस्टॉल होना चाहिए, ठीक है। मेरे में ऑलरेडी इंस्टॉल्ड, अगर आपको नहीं मालूम है कि आप कैसे इंस्टॉल करते हो तो मैं उसके लिए एक वीडियो बना दूंगा, और बेसिकली मैं एक डेडिकेटेड वीडियो इस चीज की बनाऊंगा, जो भी लोग विंडोज सिस्टम पे काम करते हैं तो मैं उनको एक बहुत ही अच्छा शॉर्टकट बताऊंगा जिससे उनको ना ही बार बार किसी पैकेज या किसी भी सॉफ्टवेयर को ढूंढने में दिक्कत होगी। सिर्फ एक सिंगल कमांड से आप कोई भी लेटेस्ट स्टेबल सॉफ्टवेयर अपने कंप्यूटर सिस्टम में इंस्टॉल कर सकते हो, that's it, ठीक है। उसके लिए मैं एक नई वीडियो बनाऊंगा, ठीक है। तो बेसिकली एक तो मेरा A W S, अगर मुझे packer को A W S के साथ कोऑर्डिनेट कराना है तो मुझे A W S C L I मेरा इंस्टॉल होना चाहिए और दूसरा packer मेरा इंस्टॉल होना चाहिए। क्या होना चाहिए, एक तो packer packer should be installed and A W S C L I, ठीक है। ये दोनों चीज मेरी इंस्टॉल होनी चाहिए। अगर आपको नहीं मालूम है कि packer कैसे इंस्टॉल करते हैं तो जो मैं वीडियो बनाऊंगा उसी में आपको दोनों का दिखा दूंगा कि कैसे आप packer को इंस्टॉल कर सकते हो वन सिंगल शॉट में और कैसे A W S C L I को इंस्टॉल कर सकते हो एक ही सिंगल शॉट में, और और ऐसे कोई भी सॉफ्टवेयर्स को आप इंस्टॉल कर सकते हो, ठीक है। तो इसमें हमें क्या क्या चीजों की जरूरत पड़ने वाली है, एक packer की जरूरत पड़ने वाली है, एक A W S C L I की जरूरत पड़ने वाली है, और जहां पे हम अपनी packer की फाइल लिखेंगे वो हम एक I D E environment use करेंगे जिसका नाम होगा वी एस कोड, ठीक है। एक उसकी जरूरत पड़ने वाली है, तो मैं आपको बता दूंगा कि आप कैसे कर सकते हो वो सब भी इंस्टॉल, ठीक है। तो जैसे मैंने आपको पिछली वीडियो में बताया था, हमारे packer के अंदर जो मेन चीज होती है वो सिर्फ तीन चीज होती है सबसे ज्यादा। बेसिकली मेन तो एक ही होती है, बट सब जो कॉमनली चीज जो हम मोस्टली यूज करते हैं वो तीन चीज होती हैं। एक होती है बिल्डर्स, एक होता है प्रोविजनर्स और एक होता है पोस्ट प्रोसेसर्स, ठीक है। ये तीन चीज होती हैं जो हमारे packer में जरूरी होती हैं, और इन तीन में से मैंडेटरी कौन सी होती है? मैंडेटरी होती है हमारे ये बिल्डर्स। अब बिल्डर्स क्या होता है, मैंने आपको बताया पिछली वीडियो में, बट मैं इसमें थोड़ा सा रिकैप कर देता हूं। बिल्डर्स एक ऐसी चीज है packer के अंदर जिसमें आप packer को ये डिफाइन करते हो कि मुझे इस वाले क्लाउड पे काम करना है या मुझे इस वाली चीज पे काम करना है। जैसे पहले हमारा क्वेश्चन ये था कि packer को कैसे पता लगे कि वो क्वेरी जो भी हम स्क्रिप्ट लिख रहे हैं वो A W S environment पे ही चले, वो एज्योर पे ना चले, वो किसी ओरेकल क्लाउड पे ना चले, गूगल क्लाउड पे ना चले, ये packer को कैसे पता होगा? तो वो चीज हम कहाँ पे डिफाइन करते हैं, वो चीज हम डिफाइन करते हैं अपने बिल्डर्स वाले सेक्शन में, ठीक है। अब उसके बाद आता है हमारा प्रोविजनर्स। प्रोविजनर्स में हम क्या डिफाइन करते हैं? बेसिकली बिल्डर्स में आप डिफाइन करते हो कि मुझे ये वाली आ, इस वाले आप अपना एग्जीक्यूशन एनवायरनमेंट डिफाइन करते हो कि इस वाले एनवायरनमेंट पे मुझे packer की स्क्रिप्ट एग्जीक्यूट करनी है। उसके बाद प्रोविजनर्स में आप ये डिफाइन करते हो कि आपको किस चीज की इमेज चाहिए, मतलब आप जो भी इमेज बना रहे हो, लेट से आपको इमेज बनानी है कि आपकी उबंटू एक सर्वर है उसके ऊपर nginx installed हो, आपको ये इमेज बनानी है, तो आप प्रोविजनर्स में क्या डिफाइन करोगे कि nginx को कैसे इंस्टॉल करें। इंस्टॉल जो होना है वो nginx होना है कि आपको ये वाली सर्विस उस वाली इमेज पे चाहिए, तो वो चीज आप कहाँ पे डिफाइन करोगे, प्रोविजनर्स में। तो हमारे केस में टू इंस्टॉल nginx ये हम डिफाइन करेंगे प्रोविजनर्स में। ये बेसिकली, और इसको अगर हम जनरल टर्म्स में बात करें, प्रोविजनर्स जो होता है हमारा, ये बेसिकली यहाँ पे हम सारी कस्टमाइजेशन करते हैं, तो ऑल अबाउट the customization, ठीक है। वो सारी चीजें जितने भी कस्टमाइजेशन हम अपने बेस इमेज में करना है वो हम सब प्रोविजनर्स में करते हैं। अब बात आती है पोस्ट प्रोसेसर्स की। बेसिकली इसको हम बहुत ही कम यूज करते हैं, बट ये तीन चीज मैंने बोला था कि ये ये मोस्टली यूज होती हैं, मतलब ये एक बेस है packer का, ठीक है। अब पोस्ट प्रोसेसर जो ऐसी चीज है इसको हम बहुत कम यूज करते हैं प्रोडक्शन एनवायरनमेंट में, ठीक है। पोस्ट प्रोसेसर्स में क्या होता है, यहाँ पे बेसिकली कन्वर्जन होता है। क्या होता है, यहाँ पे कन्वर्जन होता है। अब कन्वर्जन किस चीज का होता है, लेट से आपने कोई packer की फाइल लिखी और packer की फाइल आपने लिखी वीएमवेयर के लिए, ठीक है। अब आप चाहते हो कि आपने उसकी packer की एक स्क्रिप्ट लिखी, एक फाइल लिखी पूरी वीएमवेयर के लिए। अब आप चाहते हो कि नहीं मुझे इसको कन्वर्ट करना है उसी स्क्रिप्ट को ए एम आई में, एम, मतलब A W S के लिए आपको चेंजेस करना है, उसको उसको कन्वर्ट करना है। तो ये जो कन्वर्जन है, या फिर वीएम से आपको डॉकर में वो कन्वर्ट करना है, तो ये जो कन्वर्जन होता है वो सब हम डिफाइन करते हैं पोस्ट प्रोसेसर्स में। देखो ये प्रोडक्शन में रिकमेंडेड नहीं होता है, क्योंकि प्रोडक्शन जो भी एनवायरनमेंट होता है, प्रोडक्शन जितने भी इंटरेस्ट प्रोडक्शन एनवायरनमेंट होता है, वो कन्वर्जन का मतलब ही नहीं रखते हैं वहां पे, वो अपने एनवायरनमेंट को स्टेबल बनाना चाहते हैं। हमेशा प्रोडक्शन एनवायरनमेंट हमारा स्टेबल रहता है, ठीक है। तो इसलिए कन्वर्जन्स वगैरह जो होते हैं वो सब हमारे प्रोडक्शंस में नहीं होते हैं, क्योंकि एंटरप्राइज लेवल पे ये रिकमेंडेशन होती है, अगर आपको ऐसा कोई कन्वर्जन करना है, पहली बात तो वो होगा नहीं। दूसरी चीज, अगर आपको करना है, आपको वो डॉकर फाइल बनानी है, तो आप कन्वर्जन मत करो, आप बेस से डॉकर फाइल बनाओ उसकी, ठीक है। तो इस वाले पे हम अभी ध्यान नहीं देंगे। मैं एक यूज केस इसका भी बताऊंगा पोस्ट प्रोसेसर्स का, बट अभी ये हमारी लिस्ट में नहीं है, क्योंकि हमारा जो आज का टॉपिक है वो ये है कि हम A W S की उबंटू इमेज या कोई भी इमेज पे हम nginx कैसे इंस्टॉल करें। मैं अपने केस में उबंटू ले रहा हूँ, आपको जो चाहे वो ले लेना है, उसमें कोई ज्यादा डिफरेंस नहीं है, ठीक है। और ये मैं आपको प्रोडक्शन रेडी इमेज नहीं बताऊंगा इस बार कि कैसे आप प्रोडक्शन रेडी इमेज बना सकते हो, प्रोडक्शन रेडी स्क्रिप्ट बना सकते हो, वो मैं नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगा। यहाँ पे मेरा मोटिव सिर्फ ये है इस वीडियो से, क्योंकि देखो मैं हर चीज की आपको इमेज बना के नहीं दिखा सकता हूँ कि एक बार ये इंस्टॉल्ड है, एक बार वो इंस्टॉल्ड है। तो मैं ये कोशिश करूंगा कि इसी वीडियो में मैं आपके कंसेप्ट को क्लियर करूं और आपको एक्चुअली में पता लगे कि packer काम कैसे करता है, जिससे आप कुछ भी कर सको। आपको ये जरूरत ना हो कि अच्छा ये आपके टास्क nginx की जगह मेरा रैबिट एम क्यू आ गया या फिर मेरा कुछ और आ गया या फिर अपाचे आ गया तो मैं कैसे कर पाऊँ। तो वो चीज मेन चीज मेरा वीडियो से ये है कि एक कंसेप्ट को लेके हम packer के सारे कंसेप्ट्स को क्लियर करें, ठीक है। तो ये ये हमारे टास्क है। अब मेरे पास packer का ऑलरेडी मेरे पास इंस्टॉल्ड है। अगर आपको नहीं पता है कैसे इंस्टॉल करते हैं तो कमेंट्स में मेंशन कर देना, मैं उसके लिए वीडियो बना दूंगा, ठीक है। तो मेरे पास packer का वर्जन है वन पॉइंट सेवन पॉइंट टू, ठीक है, और A W S C L I भी मेरा इंस्टॉल्ड है। तो बेसिकली सबसे पहले मैं क्या करता हूँ, मैं अपने A W S console पे जाता हूँ। वहां पे मुझे एक यूजर चाहिए होगा क्योंकि मुझे एक्सेस की सीक्रेट की चाहिए, जिसको मैं अपनी packer की कॉन्फ़िगरेशन में डाल के ये बता सकूं कि भाई packer इस वाले यूजर से तेरे को एक्सेस है मेरे A W S account का, ठीक है। जैसे आप अगर मैं कंसोल से भी अगर आप अपने एंटरप्राइज में काम करते हो और आप A W S को एक्सेस करते हो तो आपको यूजर नेम पासवर्ड मिलता है ना, वो भी तो एक यूजर ही होता है ना आपका। तो सेम चीज हम करेंगे, बट यहाँ पे हम कंसोल एक्सेस नहीं देंगे, यहाँ पे हम उसको सी एल I access देंगे क्योंकि packer सी एल आई पे काम करता है, ठीक है। तो हमने जैसे एक यूजर बना लेते हैं packer, और मैं इसको प्रोग्रामेटिक एक्सेस देता हूँ, ठीक है, नेक्स्ट, और मैं इसको परमिशन दे देता हूँ एडमिनिस्ट्रेटर की ताकि कोई दिक्कत ना आए। नेक्स्ट, ठीक है। जब आप यूजर क्रिएट करोगे तो आपको ये सी एस वी फाइल मिलेगी, आपको डाउनलोड कर लेनी है। यहाँ पे आपकी एक्सेस की और सीक्रेट की होगी। मैं ये एक्सेस की सीक्रेट की इस वीडियो के बाद तुरंत ही डिलीट कर दूंगा, क्योंकि इन एक्सेस की सीक्रेट की अगर किसी को मिल जाती है तो वो आपके A W S के अकाउंट को एक्सेस कर सकता है और आप पे काफी तगड़ा बिल आ सकता है, ठीक है। तो बेसिकली ये मैंने डाउनलोड कर लिया और अपने यूजर्स को परमिशन दे दी है। अब मैं क्या करता हूँ, देखो मैं आपको, मेरा मोटिव ये है कि मैं आपको ये बताऊं कि packer में स्क्रिप्ट लिखते कैसे हैं। मैं ये नहीं कि एक बनी बनाई स्क्रिप्ट ला के आपको दिखा दूं कि अच्छा और उसको समझा दूं।
बट मैं ये चाहता हूँ कि हम बिल्कुल बेस से बनाएं और उसको समझें कि एक्चुअल में packer की स्क्रिप्ट कैसे बनाते हैं और आसान तरीका क्या होता है उसको बनाने का, ठीक है। तो मैं गया, मैंने सर्च किया packer, ठीक है, ओके। अब मैं इसके डॉक्यूमेंट जाता हूँ। सबसे बेस्ट वे packer को याद करने का, packer पे कोई भी स्क्रिप्ट बनाने का, उसकी ऑफिशियल डॉक्यूमेंटेशन है, उससे अच्छा आपको कुछ नहीं मिलेगा। देखो हमने बात किस चीज की की थी, हमने बोला था कि हमारे पास तीन चीज मेन चीज होती है, एक बिल्डर, एक प्रोविजनर, एक पोस्ट प्रोसेसर। ये डेटा सोर्स और कम्युनिकेटर्स के बारे में हम बाद में बात करेंगे, ठीक है। जो हमारा मेन चीज है अभी हम उस पर फोकस करते हैं। और बिल्डर्स का मैंने बताया था कि ये हमारा एक ऐसा फील्ड होता है packer के अंदर जिसके अंदर आप डिफाइन करते हो कि आपका एग्जीक्यूशन एनवायरनमेंट क्या है, कि किस एनवायरनमेंट पे आप एग्जीक्यूट करना चाहते हो। सबसे पहले हम अपने packer को ये बताना है कि हमारा जो एनवायरनमेंट है वो A W S है, ठीक है। तो हम अपने बिल्डर पे गए, बिल्डर पे आपको यहाँ पे बहुत सारे दिख रहे हैं, Ali cloud, Amazon E C two, Azure, CloudStack, Digital Ocean, Docker, Google Cloud, है ना। तो हमारे केस में क्या है, हमें अमेज़न चाहिए, ठीक है। अब Amazon E C to के अंदर हमारा E B S, ठीक है। अब Amazon के अंदर हमारा एक इंस्टेंस भी है। अब इंस्टेंस क्या है, इंस्टेंस पहले हम Amazon में यूज करते थे, क्लासिक इंस्टेंसेस वगैरह यूज करते थे, तो अब इसको कोई यूज नहीं करता है, तो इसलिए हम, हम E B S use करेंगे, ठीक है। और यहाँ पे हम देखते हैं कि हम कैसे बनाते हैं, वो चीज हम देखते हैं, ठीक है। तो और मैं आपको बता दूं जो फॉर्मेट होता है ना इसका, वो जेसोन होता है। packer की फाइल लिखने का जो भी फॉर्मेट होता है जेसोन होता है। अगर आप लोगों को नहीं पता है कि जेसोन में कैसे लिखते हैं, नहीं पता तो मुझे बता देना, कमेंट्स में मेंशन कर देना, मैं आपको बता दूंगा कि जेसोन में क्या होता है और कैसे कैसे लिखते हैं, क्या लिस्ट होती है, क्या होता है, ये सब चीजें, ठीक है। बाकी अब अपना वी एस कोड ओपन कर लेते हैं, ठीक है। कोई एक फोल्डर बना लेते हैं, let's say यहीं पे बना लेते हैं, डेस्कटॉप पे packer, ठीक है। इसके अंदर हमने एक फाइल बना ली है packer hyphen nginx dot JSON, ठीक है। अब कोई भी जेसोन फाइल लिखने के सबसे पहले करली ब्रेसेस, ठीक है। अब हमारे पास हमें क्या चाहिए, पहले हम देखते हैं कि क्या है, कैसे हम बिल्डर को डिफाइन करते हैं। तो हम कोई एग्जांपल देखते हैं, ठीक है। ऑफिशियल डॉक्यूमेंटेशन मैं हमेशा रिकमेंड करता हूं आपको कि भाई इसमें जाओ, उसको देखो, क्योंकि यहाँ से ज्यादा बेस्ट आपको कुछ नहीं मिलेगा। ये सबसे ज्यादा आपको अप टू डेटेड मिलेगी और packer के केस में यही सबसे बेस्ट है, ठीक है। अब यहाँ पे बहुत सारे आर्ग्यूमेंट्स होते हैं, वो सब चीजें भी हम देखेंगे, क्योंकि मैं सारे आर्ग्यूमेंट्स कवर नहीं कर सकता हूँ, तो इसलिए मैं रिकमेंड करूँगा कि आप डॉक्यूमेंटेशन का गो थ्रू जरूर करें। इसमें से बहुत से आर्ग्यूमेंट ऐसे भी होते हैं जिनको हम कभी यूज ही नहीं करते हैं, ठीक है, मतलब यूज में आते ही नहीं है, बट यहाँ पे आप देख सकते हो। जैसे A W S, मैं आपको भी दिखाता हूँ, रुको।
जैसे कोई अगर हमें सैंपल केस मिल जाए, एग्जाम्पल मिले, ठीक है, ये नहीं, अभी हम बिल्कुल सिंपल बेसिक से स्टार्ट करेंगे, ऐसा नहीं कि एकदम से हम, ठीक है, धीरे धीरे हम चीज़ों को करेंगे। हमारा मेन मोटिव है कि हमको चीज़ें समझ में आनी चाहिए। एक बार अगर हमारे समझ में आ गई, that's it, ठीक है। अब जैसे कि एक एग्जांपल है, इसमें सबसे पहले क्या है, हमने एक बिल्डर डिफाइन किया, तो हम वही चीज़ करते हैं अपने केस में भी, ठीक है। हमने बिल्डर्स को डिफाइन किया, या फिर हम कॉपी पेस्ट कर लेते हैं ना, ज़्यादा लिखना नहीं पड़ेगा। हमने बिल्डर्स को ये कॉपी किया, हमें अपना टाइप डिफाइन करना है, हमें किसकी ए एम आई चाहिए, वो इंस्टेंस टाइप। हम इतना ही कॉपी करते हैं, हम ये सारी चीजें कॉपी नहीं करेंगे और इनको हम समझेंगे कि ये है क्या, ठीक है। बेसिकली देखो, सबसे पहले हमें अपनी packer की कॉन्फ़िगरेशन में क्या डिफाइन करना पड़ता है, बिल्डर्स, ठीक है। हमने यहाँ पे बिल्डर्स डिफाइन किया। बिल्डर्स के ये क्या है, सब मॉड्यूल्स हैं। इस सब मॉड्यूल्स में हमने बोला कि हमें एक बिल्डर कौन सा टाइप चाहिए, हमें चाहिए अमेज़न का ई बी एस, क्योंकि हमें अपना इंस्टेंस लॉन्च करना है, ठीक है। उसके बाद कौन सी ए एम आई हमें लेनी है, हमें एक ए एम आई भी तो देनी है ना, ए एम आई नेम देना है, तो हमने ए एम आई का यहाँ पे नेम दिया। अभी हम इतना सब कुछ नहीं जाएंगे, हम नेम देंगे ए एम आई का, सब कुछ देंगे। और हमने यहाँ पे एक इंस्टेंस टाइप डिफाइन कर दिया कि जो भी मेरी ए एम आई लॉन्च होगी उसका जो इंस्टेंस टाइप होगा वो टी टू माइक्रो होगा, ठीक है। ये सब आपको पता होगा, आपको ए डब्ल्यू एस की बेसिक नॉलेज होनी चाहिए, है ना। फिर उसके बाद हमें डिफाइन करना है कि जो हमारा ए एम आई हो गई है और हमारा सोर्स ए एम आई। अब इसमें एक चीज होती है सोर्स ए एम आई, जो कि यहाँ पे नहीं दी हुई है, मुझे दिख नहीं रही है। सोर्स ए एम आई फिल्टर्स दिया हुआ है और काफी अलग तरीके से डिफाइन किया गया है, तो इसको हम ऐसे डिफाइन नहीं करेंगे, हम नॉर्मली डिफाइन करेंगे। अभी हम चीजों को नॉर्मली की तरह पढ़ेंगे। एक वेरिएबल होता है source A M I, source underscore A M I, ठीक है। और यहाँ पे हम अपनी ए एम आई डिफाइन करेंगे, मतलब A M I I D. A M I I D क्या होती है मैं बताता हूँ। जैसे आपको बेसिकली एक चीज और समझो, कोई भी टास्क अगर आप ऑटोमेट कर रहे हो तो आपको उसका मैनुअल प्रोसेस पता होना चाहिए। अब हम टास्क क्या बना रहे हैं कि हमारा एक सर्वर है, उसकी हमें ए एम आई लेनी है, उसके अंदर nginx installed हो। तो आप बेसिकली क्या करोगे अगर आपको ऐसा करना है तो, अगर मैनुअल प्रोसेस क्या करोगे, आप ई सी टू पे जाओगे, ठीक है, वहां पे जाके एक इंस्टेंस लॉन्च करोगे, फिर उसको एस एस एच करोगे, उसके अंदर कमांड चलाओगे और उसको फिर उसको ए एम आई लोगे उसका, है ना, ये करोगे ना। अब हम क्या करते हैं, लॉन्च करते टाइम हमें ए एम आई डिफाइन करनी पड़ती है कि आपको अमेज़न लिनक्स करना है या फिर रेड हैट करना है या फिर उबंटू करना है। और हम जब हम कंसोल पे काम करते हैं तो हम नाम से कर लेते हैं उबंटू सर्वर this, but जब हम सी एल आई पे करते हैं तो वहां पे नाम नहीं चलता है, वहां पे हमारी ए एम आई आईडीज चलती है, ठीक है। तो let's say मैंने ये वाली ए एम आई I D ले ली, क्योंकि मुझे सोर्स ए एम आई दिखाना पड़ेगा कि मेरी बेस ए एम आई क्या है, मैं कौन सा सर्वर लॉन्च कर रहा हूँ।
ठीक है। और इसको दे देते हैं ए एम आई को नेम दे देते हैं packer nginx। और ये टाइम स्टैम्प का मतलब है कि जो भी आपका नेम होगा packer nginx, उसके बाद जो भी टाइम होगा वो टाइम दिखाएगा। बट अभी हम इतना कॉम्प्लिकेटेड में नहीं जाते, हम सिर्फ नॉर्मल देते हैं packer nginx, ठीक है। हमने यहाँ पे टाइप डिफाइन कर दिया, ए एम आई डिफाइन कर दिया, इंस्टेंट टाइप डिफाइन कर दिया, सोर्स ए एम आई। अभी एक चीज और मिसिंग है, जो मिसिंग है कि हमें ये डिफाइन करना है कि जो यूजर जिसपे वो एस एस एच करेगा उसका नाम क्या होगा, तो एस एस एच यूजर name, ठीक है, एस एस एच यूजर name. क्योंकि बाय डिफॉल्ट जो होता है, जब मैं उबंटू की कोई इमेज लॉन्च कर रहा हूँ जिसकी मैंने ए एम आई I D दी है, उसका डिफॉल्ट यूजर नेम क्या होता है, उबंटू। क्योंकि मुझे स्टेप्स कौन से परफॉर्म करने हैं, मेरा प्रोसेस क्या है पूरा, मेरा प्रोसेस ये है, सबसे पहले मैं एक इंस्टेंस को लॉन्च करूं, ठीक है, उसको लॉन्च करने के बाद मैं उस पर nginx install करूं, nginx install करने के बाद मैं उसकी ए एम आई लूं और जो इंस्टेंस मैंने लॉन्च किया उसको मैं डिलीट कर दूं, तभी तो मेरे पास मेरी ए एम आई रहेगी। तो मैं यहाँ पे क्या कर रहा हूँ, बिल्डर सेक्शन में डिफाइन कर रहा हूँ कि मेरी जो टाइप है वो Amazon E B S है, ए एम आई जो है वो packer nginx है, इंस्टेंस टाइप जो है वो टी टू माइक्रो है और सोर्स ए एम आई जो है उसकी I D ये है और S S H user name मेरा ये है, ठीक है। इसके अलावा और क्या क्या रिक्वायर्ड फिल्टर्स होते हैं वो भी हम देखते हैं, ठीक है। जैसे कि इसमें यहाँ पे वेरिएबल्स वगैरह डिफाइन नहीं किए हैं, उसमें अलग डिफाइन किए हैं, बट हम अपने केस में यहीं पे डिफाइन करेंगे एक्सेस की और सीक्रेट की। उसके बाद हम देखेंगे कि एक्सेस की और सीक्रेट की का हम कैसे वेरिएबल बनाते हैं, ठीक है। अभी हम एक्सेस की जो सीक्रेट की हमारे पास है ना, जो हमने यूजर की क्रेडेंशियल्स डाउनलोड किए हैं, वो हम यहीं पे पास करेंगे, ऐसे नहीं वेरिएबल पे करेंगे सीधे, क्योंकि हम चीजों को समझ रहे हैं। बेसिकली हमें पहले प्रोसेस समझ में आना चाहिए, तो हम इसमें नहीं डिफाइन किया गया है क्योंकि प्रोडक्शन में ऐसा आप नहीं कर सकते हो कि आप वहीं पे चीजों को डिफाइन कर दो। आप एक्सेस की और सीक्रेट की को ऐसे एक ही फाइल के अंदर ओपनली नहीं रख सकते ना, क्योंकि इस फाइल को आप गिट पे भी अपलोड करोगे तो आपको अपने एक्सेस की सीक्रेट की में दिक्कत आएगी। तो एक्सेस आप नहीं अपलोड कर सकते, एक्सेस अंडरस्कोर की, ठीक है। यहाँ पे हम एक्सेस की डिफाइन करेंगे और एक्सेस की है हमारी, अब एक्सेस की क्या है, हमने क्रेडेंशियल्स डाउनलोड किए थे, इसको ओपन कर लेते हैं, ठीक है। अपने एक्सेस की अपनी सीक्रेट की भाई कभी डिस्क्लोज मत करना, मैं इन कीज को तुरंत ही डिलीट कर दूंगा। हो जा मेरे भाई, अरे ओहो यार, ये ऑफिस भी ना, मैं इसको ओपन कैसे करूं, मुझे डाउनलोड्स में जाना पड़ेगा। ये है मेरी एक्सेस की, ठीक है, ये ये प्रोडक्शन रिकमेंडेड नहीं है, ठीक है, एक्सेस की। और उसके बाद आता है हमारा सीक्रेट अंडरस्कोर की, ठीक है। ये सिर्फ हम चीजें अभी समझ रहे हैं, अभी हम पढ़ रहे हैं चीजों को, अभी हमें चीजों के कंसेप्ट क्लियर करना है, तो इसलिए हम एक्सेस की सीक्रेट की यहीं पे पास कर रहे हैं, वरना प्रोडक्शन में हम ऐसे पास नहीं करते, हम वेरिएबल बनाते हैं चीजों का, ठीक है। अब हमने यहाँ पे सब कुछ डिफाइन कर दिया। हमारा क्या क्या हो गया, हमने अपनी एक्सेस की सीक्रेट की डिफाइन कर दी बिल्डर में कि मेरा बिल्डर जो है वो अमेज़न के ई बी एस के जो इंस्टेंस लॉन्च करेगा उसके लिए ऑथेंटिकेट करेगा इन दोनों की इससे, ठीक है। ए एम आई का नाम जो होगा वो होगा packer हाइफन nginx, जो इंस्टेंस टाइप होगा वो होगा T two hyphen T two dot micro. Source A M I जो होगी वो हमने दे दी कि किस ए एम आई I D कौन सी इमेज वो लॉन्च करेगा और कौन सा यूजर नेम का एस एस एच नेम क्या होगा, उबंटू, ठीक है। अभी हम चेक करते हैं इसके अलावा अगर हमारा कुछ और रह गया है, यहाँ पे आते हैं नीचे, ठीक है। मोस्टली uh, हमारी सारी चीजें हो गई हैं, क्योंकि जो हम अभी हम बेसिक चीजें पढ़ रहे हैं, है ना, तो इसलिए हम सिर्फ बेसिक चीजें ही कवर करेंगे कि अभी ये हमारी पहली फाइल है, पहली फाइल में ही हम सीधे वेरिएबल्स वगैरह, डेट डेटा सोर्स वगैरह ये सब नहीं देखेंगे, हमें सिर्फ जो हमारी रिक्वायरमेंट है हम उसको कंप्लीट करने की कोशिश करेंगे, ठीक है। अब ये हो गया हमारा बिल्डर्स का सेक्शन, ठीक है। अब इस बिल्डर्स के सेक्शन में यहाँ पे ओपन, यहाँ पे क्लोज, दोनों ये इस तरीके से होगा और ये ऐसे होगा, ठीक है। ये बिल्डर्स का हमारा क्लोज हो गया। अब हम इसको वेरीफाई करते हैं सबसे पहले तो कि क्या ये हमारी फाइल, अभी हमने nginx install नहीं किया, अभी सिर्फ हम बेसिकली एक सर्वर लॉन्च कर रहे हैं उस पर, है ना, ये उसकी ए एम आई है। हम सिर्फ इसको वेरीफाई करते हैं कि क्या ये कर भी रहा है या नहीं कर रहा है, क्या ये हमारी फाइल सही है कि नहीं है, packer से क्या होता है कैसे नहीं होता है, वो सब देखते हैं हम, ठीक है। हम अपने पावर शेल में गए, सी डी, ठीक है, यहाँ पे हमारी फाइल है। अब हम सबसे पहले packer चेक करते हैं, let's say अरे शिट, ठीक है, तो packer हाइफन हाइफन हेल्प, हमें किसी भी टूल की कोई भी कमांड याद नहीं करनी है, सबसे best option packer hyphen hyphen help. तो हाइफन हाइफन हेल्प में सबसे पहली कमांड है हमारी वैलिडेट। वैलिडेट क्या करती है, जो भी हमारी टेम्पलेट है इसको चेक करते हैं कि ये हमारी वैलिड है कि नहीं है। इससे आपको पता लगेगा कि आपके उसमें कोई दिक्कत तो नहीं है जो आपने टेम्पलेट बनाई है। तो packer वैलिडेट और packer hyphen nginx dot JSON. अब ये बताएगा कि इसमें कोई दिक्कत है कि नहीं है। अभी इसमें कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। अब उसके बाद अगर कोई दिक्कत होती है हमें आउटपुट दिखाता। अब इसके बाद सेकंड कमांड है हमारी इंस्पेक्ट। अब इंस्पेक्ट क्या करती है, ये देखती है सी कंपोनेंट्स ऑफ टेम्पलेट, कि आपकी जो टेम्पलेट है, ये जो आपने टेम्पलेट बनाई है, इसके अंदर क्या क्या कंपोनेंट्स है और क्या क्या चीजें चेंज होंगी, ठीक है। packer इंस्पेक्ट, ठीक है। अब इसके अंदर इसने हमें क्या बताया, जैसे हमने इंस्पेक्ट मोड किया, देखो हमने कोई वेरिएबल डिफाइन नहीं किया था तो इसने बोला कि कोई वेरिएबल नहीं है। हमने कोई प्रोविजनर अभी तक डिफाइन नहीं किया तो इसने बोला कोई प्रोविजनर नहीं है। हमने अभी तक क्या डिफाइन किया है, बिल्डर, और बिल्डर में क्या डिफाइन किया है, अमेज़न ई बी एस अपनी फाइल में, है ना। तो जैसे ही हमने इंस्पेक्ट करा इसने हमको दिखा दिया कि हमने ये ये चीजें अपनी फाइल में डिफाइन की हैं। चलो अब हम इसको अप्लाई करके देखते हैं, ठीक है। अब अप्लाई करने का क्या कमांड होता है कि packer बिल्ड और आपकी फाइल का नाम, ठीक है। अब इसने सबसे पहले स्टेप क्या चलाया, ये वैलिडेट कर रहा है हमारी वीपीसी इंफॉर्मेशन को, वैलिडेट कर रहा है हमारे एएमआई नेम को, A M I image name, A M I I D जो हमने इमेज नेम वहां से दिया था ना जब हम इंस्टेंस लॉन्च कर रहे थे, लॉन्च करते टाइम हमने जो एएमआई आईडी दी थी, इसने इसको वैलिडेट किया। वैलिडेट करने के बाद इसने टेम्परेरी सिक्योरिटी ग्रुप बनाया, क्योंकि हमने डिफाइन नहीं किया सिक्योरिटी ग्रुप और ना ही हमें करना है क्योंकि हमें तो सिर्फ इमेज चाहिए, ठीक है। इसने टेम्परेरी सिक्योरिटी ग्रुप बनाया क्योंकि आप packer जो है वो भी बिल्डर वाले फेज पे है, उसको नहीं पता है कि प्रोविजनर वाले फेज पे आपने मेंशन किया है या नहीं किया, क्या उसमें एक्सेस करना है कि नहीं करना है। तो इसने सिक्योरिटी ग्रुप बनाया टेम्परेरी, ठीक है। और ये आपके अब A W S instance को लॉन्च कर रहा है और जिसका नाम है packer builder, ये हमने डिफाइन किया था और आपकी इंस्टेंस की आईडी ये रही, ठीक है। अब हम जाके चेक करते हैं कि हमारा इंस्टेंस लॉन्च हो भी रहा है कि नहीं हो रहा है, ठीक है। इंस्टेंस अभी तक हमारे जीरो थे यहाँ पे और अभी हमारे पास अभी रनिंग स्टेट में नहीं आया वो, ठीक है, स्टॉपिंग स्टेट में है क्योंकि इसने इंस्टेंस को लॉन्च भी कर दिया और अब उसकी एएमआई बना रहा है, ठीक है। देखते हैं इसको, स्टेट क्या है इसकी, ओके। यहाँ पे देखो इसने इंस्टेंस को लॉन्च किया, फिर उसके बाद इसने इसमें एस एस एच किया, एस एस एच कनेक्ट हो गया क्योंकि प्रोविजनर में कुछ था ही नहीं तो इसने कनेक्शन को वहीं रोका। अब इंस्टेंस को ये स्टॉप कर रहा है और उसकी एएमआई बना रहा है। आप देखो इंस्टेंस का नाम इसने क्या रखा, packer builder. हमने इंस्टेंस का नाम क्या दिया था, packer, नहीं हमने एएमआई का नेम दिया था packer एनजिनिक्स, हमने इंस्टेंस का नेम नहीं दिया था, तो इसलिए उसने packer builder रखा है बाय डिफॉल्ट।
ठीक है, ये बाय डिफॉल्ट यही नेम रखता है, बट आपकी जो ए एम आई होगी उसका नेम packer nginx होना चाहिए। ठीक है, अभी ए एम आई हमारी बनी नहीं है क्योंकि यहाँ पे अभी waiting for instance to stop आ रहा है, अभी ये कंप्लीट नहीं हुआ है। ठीक है, वेट करते हैं, देखते हैं। और बेसिकली जो भी हमारा ये आ, मतलब आ, आपको अगर कोई भी क्वेश्चन होता है इसके रिलेटेड, बेसिकली मैं आपको बताऊँ ना कि हम ऐसा क्यों कर रहे हैं। हमने, आपने देखा होगा कि हमने वेरिएबल एक्सेस की सीक्रेट की यहीं पे डिफाइन किया। इसका मेन रीजन सिर्फ ये है, मैं आपको डायरेक्ट वेरिएबल के साथ भी दिखा देता, बट कोई भी चीज को करने से पहले अगर आप उसका बेस क्लियर कर लोगे ना कि इसका बेस क्या है, एक्चुअल में इसकी वर्किंग क्या है, तो आपको बहुत ज्यादा आसानी होगी। ये कोई बड़ी बात नहीं है कि एक्सेस की सीक्रेट की कोई वेरिएबल में डालना, कुछ नहीं, एक वेरिएबल फाइल बनाता, यहाँ पे वेयर करके उसका नाम दे देता, और जब टेराफॉर्म बिल्ड कर रहा था तो हाइफन वेयर करके उसको पास कर देता, that's it. मैं आपको दिखाऊंगा जब हम प्रोडक्शन रेडी स्क्रिप्ट बनाएंगे तब मैं आपको दिखाऊंगा। और जैसे आपने देखा होगा यहाँ पे भी, यहाँ पे आपको अलग अलग तरीके के स्क्रिप्ट दे रखी है ना, क्योंकि ये जो ऑफिशियल डॉक्यूमेंटेशंस होती है ना ये स्टैंडर्डाइज होती हैं। ठीक है, तो इसमें आपको ऐसे बेसिक बेसिक चीजें नहीं बताई जाती। मैंने यहाँ से कुछ कुछ चीजें ली हैं, कुछ कुछ चीजें नहीं ली हैं, वो इसलिए ताकि आपको अच्छे से समझ में आए कि एक्चुअली में वर्किंग क्या है। हमने अभी सिर्फ मिनिमल चीजें ली हैं, क्योंकि हमारा जो, मैं आपको ये दिखाना चाहता हूँ कि आप अपने टास्क को कितनी आसानी से packer के थ्रू कर सकते हो। ठीक है, अगर मैं स्टार्टिंग में ही आपको वो सब चीजें दिखा दूंगा, डेटा सोर्स, आउटपुट वगैरह कैसे निकालते कैसे नहीं करते, तो आपको भी थोड़ा कॉम्प्लिकेटेड लगेगा। हमारी रिक्वायरमेंट ये थी जो हमने प्रीवियस वीडियो में डिस्कशन किया था कि हम A W S A M I nginx की nginx install करेंगे, A W S A M I बनाएंगे उसकी। ठीक है, हम वही केस करेंगे और कितनी छोटी सी स्क्रिप्ट आपको दिखाऊंगा कि कैसे बन सकती है। और आपको अगर कोई और वेरिएबल्स के नाम भी मैं कोई ऐसे नहीं ले रहा हूं जिसको आपको पढ़ के समझ में नहीं आ रहा हो। ठीक है, देखते हैं इसका बना है waiting for A M I to become ready, instance तो स्टॉप हो गया, वो हमारी ए एम आई बना रहा है, पेंडिंग आ रहा है अभी स्टेटस, है ना। जो हमने ए एम आई नेम दिया था packer हाइफन nginx, यहाँ पे जो डिफाइन किया था वही नेम है packer हाइफन nginx। ठीक है, और अभी हमारी ए एम आई बन रही है, पेंडिंग स्टेट में है, और आपको स्टेट यहाँ से भी packer भी हमारा बता रहा है waiting for A M I to become ready. ठीक है, तो ये था अभी तक हमारा, ये कुछ नहीं है, ये कुछ नहीं, इसका आपको क्या पता लगा, ये मैंने सिर्फ इतनी सी फाइल चलाई वो इसलिए आपको आपको बताने के लिए, क्योंकि जो हमारे ये दो स्टेप्स थे, how Packer would know the execute queries on A W S, ये पता लग गया आपको, Packer should be installed, A W S C L I should be installed और बिल्डर मैंडेटरी था। तो ये चीजें हमारी कवर हो गई हैं कि packer को पता लग गया कि वो कैसे आपके एनवायरनमेंट पे सिर्फ A W S पे ही चलाए, और दूसरी चीज packer ने आपके एनवायरनमेंट को ऑथेंटिकेट भी कर लिया। हमारे ये दो टास्क कंप्लीट हो गए। अब तीसरा टास्क है हमारा कि हम अपने packer से कैसे ए एम आई लॉन्च वगैरह कराएं, और मतलब लॉन्च उसने कर दिया, उस पर कैसे हम कस्टमाइजेशन कर सकते हैं उसकी इमेजेस पे, तो वो अब पार्ट आता है हमारा प्रोविजनर्स का। ठीक है, इस पार्ट को हम करते हैं अभी, बट इसके आउटपुट का वेट करते हैं, ठीक है। इसने बोला कि यहाँ से आपकी ये क्रिएट हो गई है, ठीक है। अब देखो इसने जैसी हमारी ए एम आई बनाई, ए एम आई बनाने के बाद, और जब इसने देखो ए एम आई बना दी ना, waiting A M I to become ready, यहाँ पे थे हम। उसके बाद जैसी ए एम आई रेडी हुई, इसके बाद इसने क्या किया कि जो भी सारी चीजें थी, temporary security group, temporary key pair, वो सब डिलीट कर दिए और आपको आउटपुट दे दिया कि आपकी जो ए एम आई I D है वो ये है, ठीक है। और अगर आप जाके देखोगे तो आपकी ए एम आई जो है वो बनी हुई है जिसका नाम है packer nginx, और उसकी ए एम आई I D यही है C D one F C D one F seven, और यहाँ पे देखोगे तो C D one F seven, ठीक है। तो ये था बेसिक। अब इसके बाद हम देखते हैं कि कैसे हम इसी के अंदर nginx install कर सकते हैं, कैसे हम nginx configure, ये तो हमारा मेन टास्क है ना, तो हम इसको करते हैं अभी, ठीक है। और अब बेसिकली अब मैंने आपको दो स्टेप्स हमने बताया था कि बिल्डर्स में हम क्या डिफाइन करते हैं, यहाँ पे हम डिफाइन करते हैं कि हमारा एग्जीक्यूशन एनवायरनमेंट क्या होगा और ऑथेंटिकेशन कैसे होगा। अब बात आती है हमारी प्रोविजनर्स की। प्रोविजनर्स में हम क्या डिफाइन करते हैं, कोई भी अगर हमें कस्टमाइजेशन करना हो, हमारा ये स्टेप हो चुका है, अब हमें क्या करना है, कस्टमाइजेशन करना है। अब देखो हमें उबंटू की इमेज ली है मैंने, जो ए एम आई I D दी है वो उबंटू की इमेज दी है, ठीक है। अब उबंटू पे अगर आपको nginx install करना हो तो आपके मैनुअल स्टेप्स क्या होंगे। सबसे पहले आपकी कमांड होगी sudo apt get update, ठीक है, और उसके बाद आपकी कमांड क्या होगी, sudo apt get install nginx, ये आपकी कमांड होगी, ठीक है। अब एक छोटी सी चीज बताता हूं आपको, एक बार स्क्रिप्ट फेल करके दिखाता हूं ताकि आपको ऑटोमेशन में जो छोटी छोटी चीजें लोग मिस करते हैं ना वो आप मिस ना करो, ठीक है। मैं एक चीज मिस कर रहा हूं यहाँ पे, ठीक है, जान पूछ के। अब मैं क्या करता हूँ, मैं यहाँ पे बनाता हूँ प्रोविजनर्स। पहले हम अपनी उस पर चलते हैं जो हम फॉलो कर रहे थे, ठीक है। अभी हमने क्या ओपन किया था, बिल्डर्स। अब हम किस स्टेप पे हैं, अब हमें प्रोविजनर्स के स्टेप पे। और प्रोविजनर्स में आप देखो, अब प्रोविजन जैसे बिल्डर्स के अंदर आप क्या डिफाइन करते हो, आपका एग्जीक्यूशन एनवायरनमेंट। अब प्रोविजनर्स के अंदर आपको कस्टमाइजेशन करनी है। आप कस्टमाइजेशन आप किसके थ्रू करोगे, आप स्क्रिप्ट के थ्रू करोगे, ठीक है, कमांड्स के थ्रू करोगे। अब प्रोविजनर्स के अंदर भी आप किसी भी टूल से, जो जो टूल्स प्रोविजनर्स में अलाउड हैं, let's say Ansible, आपको अगर कॉन्फ़िगरेशन मैनेज, आपके पास एनसिबल की ऑलरेडी स्क्रिप्ट लिखी हुई है जो कुछ कॉन्फ़िगरेशन मैनेजमेंट का काम करती है सर्वर्स पे जाके, तो आप उस स्क्रिप्ट को लगा सकते हो, ठीक है। आप एनसिबल का यूज कर सकते हो, शेफ का यूज कर सकते हो, ठीक है, पावर शेल यूज कर सकते हो, पपेट यूज कर सकते हो, Salt, normal shell, Windows shell, ठीक है, ये सब चीजें आप यूज कर सकते हो। आप कोई भी स्क्रिप्ट यूज कर सकते हो। मैं इसमें ना कोई एनसिबल यूज कर रहा हूँ ना ही शेफ यूज कर रहा हूँ। अगर आप चाहते हो कि मैं एनसिबल शेफ भी आपको यूज करके दिखाऊं तो कमेंट से मेंशन करना, मैं उसकी एनसिबल की कोई स्क्रिप्ट packer के थ्रू एग्जीक्यूट करके उसकी एम आई बना के दिखा दूंगा, ठीक है। हमें अभी क्या करना है, हमें शेल स्क्रिप्ट एग्जीक्यूट करना है, क्योंकि हमारे पास सिर्फ सिंपल दो कमांड है। तो हम अपने गए शेल पे, अब हम गए टाइप शेल पे और यहाँ पे इनलाइन इको ये है, तो हम देखते हैं कोई एग्जाम्पल देखते हैं इसका।
जैसे कि प्रोविजनर, ठीक है। अब प्रोविजनर में जैसे हमें करना है, हमें क्या चाहिए, टाइप शेल दे रखा है इसने, क्योंकि हमें जो कमांड एग्जीक्यूट करनी है वो शेल स्क्रिप्ट एग्जीक्यूट करनी है, ठीक है। स्क्रिप्ट ही तो है, लिनक्स की कमांड को अगर आप एक फाइल में डाल दो तो वो स्क्रिप्ट हो जाती है, ठीक है। तो हमने टाइप यहाँ पे शेल डिफाइन किया और उसके बाद इनलाइन, इनलाइन के अंदर हम डिफाइन करेंगे कि हमको क्या क्या कमांड चलानी है, ठीक है। अगर मेरे पास देखो अभी सिर्फ nginx का टास्क है तो इसलिए मेरे पास सिर्फ दो कमांड है। मैं अभी पहले इसको लिख लेता हूँ, उसके बाद मैं आपको बताता हूँ, ठीक है। तो प्रोविजनर्स, स्पेलिंग जरूर चेक कर लिया करो, प्रोविजनर्स, ठीक है। ठीक है, अब हम प्रोविजनर्स में यहाँ पे गए और हमने देखा यहाँ पे कोई हमें मिल जाए सही से, ठीक है। हमने प्रोविजनर्स में गए, टाइप बताया शेल और इनलाइन में ये दोनों दे, ये दे दिया इको एफ, ठीक है। अब इनलाइन में मैं मल्टीपल कमांड्स भी दे सकता हूँ, जैसे कि मैं यहाँ पे डिफाइन करता हूँ इनलाइन में sudo apt get update and sudo apt get install nginx। ये दो ही कमांड है मेरी, ठीक है। ये दो कमांड ही तो यूज होती है मेरी, एक हो गई apt get update और इंस्टॉल करने के लिए sudo apt get install nginx। ये है उबंटू के लिए। अगर आप यम की A M I D use कर रहे हो, मतलब रेड हैट यूज कर रहे हो अगर आप, तो apt get की जगह यम लगा देना, ठीक है। वो डिपेंड करता है आपका पैकेज मैनेजर क्या है, ठीक है। ये हमने अब प्रोविजनल डिफाइन किया यहाँ पे। अब यहाँ पे मैंने इनलाइन दिया, इनलाइन का मतलब है कि मैं जो कमांड्स, ये जो कमांड्स हैं मैं इनको डायरेक्टली पास कर रहा हूँ यहाँ पे। अगर मेरे पास कोई बड़ी सारी कमांड्स होती मेरे पास, ठीक है, जैसे कि मेरे को कोई बड़ा स्टेप्स करना है या फिर मेरे पास कोई एनसिबल की स्क्रिप्ट होती है, शेल की ही होती, बट मेरे पास कोई आ, लंबी चौड़ी स्क्रिप्ट है जिनको मैं यहाँ पे लिखना प्रेफर नहीं करूंगा, तो मैं क्या करूंगा, यहाँ पे इनलाइन की जगह फाइल डिफाइन करूंगा और यहाँ पे एक फाइल बनाऊंगा जिसके अंदर वो सब कमांड्स होंगी और यहाँ पे फाइल का पाथ दे दूंगा, ठीक है। तो मेरे पास दो ही कमांड थी तो इसलिए मैंने फाइल नहीं बनाई है। अब प्रोविजनर्स में मैंने, बिल्डर्स में मेरा काम क्या हो रहा था कि मेरी A W S account पे ऑथेंटिकेट हो रहा था, सर्वर भी लॉन्च हो रहा था और इमेज भी लॉन्च हो रही थी, सब कुछ लॉन्च हो रहा था, बट वो इमेज बेस इमेज ही थी जो मैं ए एम आई दे रहा था, उसके अंदर कोई कस्टमाइजेशन नहीं था। अब मैंने किया है यहाँ पे कस्टमाइजेशन, ठीक है। अब मैं देखता हूँ कि इसके अंदर क्या क्या इश्यूज हैं, क्या है, कुछ रह तो नहीं गया है। मैं बता रहा हूँ, ये आपको अभी भी बता रहा हूँ कि ये जो मैं चलाऊंगा ये फेल होगी। आप यहीं से देख के दो मिनट के लिए वीडियो पॉज करो और देख के बताओ कि मैंने इसमें कोई गलती छोड़ी है जानबूझ के, वो क्या छोड़ी है, ठीक है। क्योंकि मैं फिर बताऊंगा कि ऑटोमेशन में क्या होता है।
क्यों चीजें बिगड़ जाती हैं और कभी-कभी एरर ऐसा आता है कि आप समझ ही नहीं पाते हो, आप छोटी सी चीज को मिस करके कहीं और भटक जाते हो, ठीक है। तो चलो फिर वैलिडेट देखते हैं अपने इसको, ठीक है। और हम करते हैं packer सेम चीज, हाइफन हाइफन हेल्प। सबसे पहले हमें क्या करना है, वैलिडेट, packer वैलिडेट। मैंने सेव की है ये फाइल, अब सेव है, packer वैलिडेट। अब इसने बोला check the template is valid by parsing template. Oh sorry, मैंने उसका नाम ही नहीं दिया ना, that's it. तो कोई एरर नहीं है, वैलिड हो गई है मेरी ये, ठीक है। अब इसके बाद हमें क्या करना है, packer हाइफन हाइफन हेल्प। क्या करना है इसके बाद हमें इंस्पेक्ट करना है। इस बार मुझे देखना है कि मेरे टेम्पलेट से क्या क्या चेंजेस होंगे। packer इंस्पेक्ट और मेरी टेम्पलेट का नेम। वेरिएबल्स मैंने डिफाइन नहीं किए, मैंने बोल दिया था वेरिएबल्स कोई डिफाइन नहीं है। पिछली बार बिल्डर्स थे, इस बार मैंने प्रोविजनर भी डिफाइन किया, और प्रोविजनर में क्या डिफाइन किया है, शेल डिफाइन किया है, ठीक है। अब मैं इसको एग्जीक्यूट करता हूं। अब आपको ये दो दो कमांड तो समझ में आ गई, इंस्पेक्ट और वैलिडेट और बिल्ड, ये भी समझ में आ गई, ठीक है। बाकी मैं ये कंसोल भी आपको दिखाऊंगा, बाद में दिखाऊंगा, जब मैं प्रोडक्शन रेडी एनवायरनमेंट बनाऊंगा ना, तब आपको दिखाऊंगा कंसोल क्या करता है, ठीक है। तो चलो अब हम फिर इसको बिल्ड करते हैं, और मैं बता रहा हूँ ये फेल होगी, ठीक है। अब फेल होने के इसमें दो रीजन है, दोनों रीजन बताऊंगा। एक रीजन packer, एक रीजन, दोनों री, दो रीजन है, ठीक है। तो चलो packer बिल्ड, यही कमांड होती है, मैं इसको बिल्ड करता हूँ, ठीक है। ये वही सेम चीज कर रही है। पहला एरर, पहला एरर क्या आया कि Amazon E B S जैसी ये चला, इसने देखा कि आपकी A M I का नेम packer nginx है, ठीक है, जो मैंने यहाँ पे डिफाइन कर रखा है, A M I का नेम packer nginx है, और इसने बोला कि ऑलरेडी packer nginx जो A M I है, जिसका नेम है A M I, जो आपकी A M I है उसका नाम packer nginx है, वो ऑलरेडी पड़ी हुई है। तो अगर आप मैनुअली भी जाओगे, मैनुअल सॉरी अगर आप मैनुअली भी कोई A M I create करोगे और उसका नाम सेम रखोगे जो आपका ऑलरेडी पड़ा है, अगर जैसे packer nginx ऑलरेडी अगर आप करोगे तो A W S create नहीं करने देगा। तो ये इसमें packer का कोई फॉल्ट नहीं है, इसमें A W S की पॉलिसी कि आप सेम ही नेम से दो A M I image नहीं बना सकते। तो इसलिए मैं यहाँ पे चलो दे देता हूँ टाइम स्टैम्प दे देता हूँ वेरिएबल, जिससे मेरा टाइम स्टैम्प, ठीक है, या फिर छोड़ो टाइम स्टैम्प क्या, उसकी हमें जरूरत ही नहीं है, उसमें हमने कुछ किया ही नहीं है, इसी एम आई में हमने कुछ किया तो है नहीं, कुछ कस्टमाइजेशन नहीं किया, तो इसलिए मैं इसको डिलीट कर देता हूँ। डी रजिस्टर मतलब डिलीट ही होता है, ठीक है। अब अगर मैं इसको दोबारा से रन करता हूँ और ये पता नहीं कंट्रोल एल प्रेस करने पे क्यों आ रहा है, देखना पड़ेगा। अब मैं इसको दोबारा से बिल्ड करता हूँ तो अब मेरा वो वाला एरर चला जाएगा। इसने पहले चेक किया ना, देखो ये चेक करता है pre validating A M I name packer nginx, ये चेक करता है कि इस नेम से कोई ए एम आई ऑलरेडी पड़ी तो नहीं है। ये स्क्रिप्ट अभी भी फेल होगी, ठीक है। आपको फिगर आउट करना है कि क्यों फेल हुई है, और मैं आपको बताऊंगा क्यों। और मैं एक हिंट दे दूं, ऑटोमेशन वो होता है जिस complete automation, hundred percent automation वो होता है जिसमें यूजर इनपुट ना हो, ठीक है। ये क्या क्या स्टेप्स कर रहा है अब देखो। और इसके बाद मैं आप लोगों को जो भी बिगिनर्स हैं उनको एक चीज और बताऊंगा कि अगर वो packer को अच्छे तरीके से समझना चाहते हैं, देखो मेरा मानना तो ये, अगर आप किसी भी चीज को पढ़ते हो ना तो उस तरीके से पढ़ो उसको कि अगर आप उसके बारे में बात करो तो उसकी इमेज, उसकी प्रोसेस, उसके फ्लो का इमेज आपके माइंड में बन जाना चाहिए, तभी आपको वो चीज सही से आती है, ठीक है। चलो फिर अब देखते हैं क्या कर रहा है। ये अभी हमारा बोल रहा है कि इंस्टेंसेस भाई लॉन्चिंग पे हैं आपके, तो ये तो हमारा टर्मिनेट हो गया है पुराना वाला जो अभी हमारी फेल हो गई थी, और ये हमारा, ओ सॉरी, ये पुराना वाला टर्मिनेटेड है ऑलरेडी, और ये हमारा अभी स्टार्ट हो रहा है, है ना। तो क्या स्टेप चल रहे हैं, waiting for S S H to become available, S S H करने की कोशिश में अभी वो स्टेटस उसका हो रहा है, ठीक है। देखो अब यहाँ पे ऑलरेडी क्या कर रहा है, ये टर्मिनेट हो गया, ठीक है। क्यों? क्योंकि हमने देखो यहाँ पे क्या हुआ, इसने एस एस एच किया और एस एस एच करने के बाद इसने जो हमने प्रोविजनर के अंदर जो हमने शेल डिफाइन की थी ना, ये टाइप शेल, और ये दो कमांड डिफाइन की थी, तो ये दो कमांड रन करी इसने, ठीक है। अब रन करने के बाद इसके पास क्या एरर आया, क्योंकि हमने डिफाइन किया था जब भी हम किसी पैकेज को इंस्टॉल करते हैं sudo apt get install nginx और एंटर कर देते हैं, तो वो सारे पैकेजेस को कलेक्ट करता है, फिर हमसे येस और नो पूछता कि मैं इंस्टॉल करूं कि नहीं करूं, तो वो उसी स्टेट पे आके अटक गया। इसने यहाँ पे पूछा कि आप कंटिन्यू करना चाहते हो क्या अबॉर्ट करना चाहते हो, बट आप packer में तो कोई यूजर इंटरफेस, यूजर इनपुट दे ही नहीं सकते, तो उसने उसको अबॉर्ट कर दिया क्योंकि उसके अंदर इंटरप्शन आ गया, यूजर इंटरप्शन आ गया। तो इस एरर को अब ये सारी चीजें क्लीन कर रहा है packer का, ये डिफॉल्ट बिहेवियर होता है और जो कि काफी सही होता है। अगर आपकी कोई भी बिल्ड में, अगर आपकी बिल्ड में कोई भी एरर आ रहा है तो वो उसने जो भी चीजें बनाई है वो उसको सबको डिलीट कर देता है, इसका डिफॉल्ट बिहेवियर होता है। आप चाहो तो इसको चेंज भी कर सकते हो, ठीक है, बट रिकमेंडेड, मतलब मैं रिकमेंड नहीं करूंगा कि आप चेंज करो क्योंकि ये सही चीज होती है। तो हमने जब हमारा देखो ये सब चीजें चल गई हमारी, उसके बाद क्या हुआ, जब हमें ये एस एस एच किया उसने प्रोविजनर ने, तो वो गया उसके पास, उसने देखा सूडो apt get update चल गई, ठीक है, इसके अंदर कोई येस नो मांगता नहीं है। बट जब आप किसी भी पैकेज को इंस्टॉल करते हो तो वो येस मांगता है कि मैं इसको इंस्टॉल कर दूं, परमिशन मांगता है, यूजर इनपुट मांगता है। तो इसको फिक्स करने के लिए क्या करना है, हाइफन वाई, ठीक है। और अब अगर हम इसको रन करेंगे तो ये रन हो जाना चाहिए, ठीक है। और देख भी लेते हैं वहां पे टर्मिनेटेड होगा, दोनों टर्मिनेटेड है, ठीक है। अब मैं आपको एक चीज और बताता हूँ packer को अच्छे से पढ़ने का तरीका क्या। देखो packer हमें पता ही है, packer बिल्ड, ठीक है। अब मैं करता हूँ हाइफन हाइफन हेल्प। कोई भी चीज ना समझ में, जिस भी कमांड के बाद हाइफन हाइफन हेल्प बेस्ट चीज है, इसके बेस्ट कुछ नहीं है। आप किसी भी कमांड के बारे में इससे ज्यादा नहीं पढ़ सकते, ठीक है। अब यहाँ पे एक ऑप्शन दिख रहा है आपको हाइफन डीबग। हाइफन डीबग का मतलब क्या होता है कि आप अपना डीबगिंग मोड एनेबल कर रहे हो, मतलब कि जो भी स्टेप्स, जैसे हमने packer बिल्ड चलाया, जैसे अभी मैं दिखाता हूँ, यहाँ पे हमने packer बिल्ड वाली कमांड चलाई, तो इस packer बिल्ड ने क्या किया, अपने स्टेप्स परफॉर्म करने स्टार्ट कर दिए जो भी आपने अपने स्क्रिप्ट में डिफाइन किए हैं। अब आप इनको क्या है कि अच्छे तरीके से सीखने का तरीका क्या होता है कि लोगों ने स्क्रिप्ट लिख दी, उसके बाद packer बिल्ड किया, हाँ जी आउटपुट दिख गया तो packer बिल्ड हो गया। नहीं, एक और अच्छे तरीके से पढ़ने का तरीका उसका ये होता है कि packer आप उसको डीबगिंग मोड में चलाओ, उसके पर्टिकुलर स्टेप्स को फिगर आउट करो, उसका फ्लो पकड़ो कि आपने स्क्रिप्ट किस वे में लिखी है, क्या क्या आपके स्टेप्स है और packer उन स्टेप्स को किस सीक्वेंस में पकड़ रहा है और किस फ्लो में चल रहा है। जैसे कि packer बिल्ड हाइफन डीबग और आपका स्क्रिप्ट का नेम, ठीक है। अब हमने यहाँ पे ये फिक्स कर दिया ना, कंट्रोल एस, सॉरी, ठीक है। अब मैं इसको एंटर करता हूँ तो ये क्या करेगा, अब आपसे हर स्टेप के बाद, सबसे पहले स्टेप क्या है, इसने वैलिडेट किया packer nginx को इमेज तो नहीं है, नहीं है जी, तो आपको पता लग गया सबसे पहले packer क्या करता है, जो भी आप नेम पास करते हो एएमआई का उस नेम को वैलिडेट करता है। उसके बाद ये चेक करता है कि जो आपने एएमआई पास करी है वो है कि नहीं है, ठीक है, जिसको मिल गई। उसके बाद after run the step network info, network info देखता है, ठीक है, टेम्परेरी की पेयर बनाता है। तो इससे क्या पता लग रहा है आपको, इससे आपको ये पता लग रहा है कि packer का किसी भी चीज को जो आपने स्क्रिप्ट लिखी है उसमें तरीका क्या है, सीक्वेंस क्या है, वो किस तरीके से काम कर रहा है, ठीक है। तो ऐसे ही हाइफन डीबग का ये फायदा होता है कि वो हर एक स्टेप को करने के बाद आपसे परमिशन लेगा कि मैं चलूं कि नहीं चलूं। तो इससे क्या होगा, आपको सारे स्टेप समझ में आएंगे। और मैं रिकमेंड करूंगा कम से कम तीन चार पांच बार, जब तक आपको packer का फ्लो पता ना लगे, ठीक है, तब तक इसको करते रहना। अब डीबग मोड में यार मुझे बहुत टाइम लगेगा, चलो ये इंस्टेंस को रेडी कर रहा है अब तो, ठीक है, पेंडिंग में है अभी, ठीक है। तो मैंने वो एरर्स दो जानबूझ के छोड़े थे जिससे आपको पता लगे, क्योंकि एरर आता है तभी इंसान पढ़ पाता है। और एरर देखो, आपको जो प्रीवियस एरर था आपका, उसमें आपको क्या पता लग रहा था, यहाँ से क्या पता लग रहा था, कुछ भी नहीं, कुछ ऐसा पता ही नहीं लग पा रहा था, क्योंकि मैं जिसने किया हुआ है उसको तो पता है, बट यहाँ पे इसको पता नहीं लग रहा था कि किस वजह से अबोर्ट हुआ, क्योंकि ना तो इसने हमें अबोर्ट पे येस और नो पूछा, ठीक है, बस ये अबोर्ट हो गया। तो यही चीज थी जो मैं आपको बताना चाह रहा था। और ये डीबग मोड मैं रिकमेंड करूंगा सभी को कि स्टार्टिंग में आप packer से कोई भी बिल्ड करो तो डीबग मोड में करो। अब यहाँ पे हमारा कौन सा स्टेप चल रहा है, प्रोविजनल स्टेप, जहाँ पे हमारी स्क्रिप्ट फेल हुई थी। अबॉर्ट यहीं पे हुआ था ना पिछली बार, देखते हैं अब अबॉर्ट हो रहा है, नहीं हो रहा है ना। अब सारे पैकेजेस चल रहे हैं, हमारा nginx install हो रहा है। अब इसने nginx install कर दिया। अब उसके बाद इसने क्या किया, टेम्परेरी की को रिमूव करेगा, इंस्टेंस को स्टॉप करेगा। अब इंस्टेंस स्टॉप हो रहा होगा, हाँ अभी इंस्टेंस स्टॉप हो रहा होगा, स्टॉपिंग स्टेट में, ठीक है। जब ये स्टॉप होगा उसके बाद ये ए एम आई वगैरह बनाएगा, इसके एस एस एच कीज वगैरह सबको डिलीट करेगा, टेम्परेरी कीज को। तो बेसिकली आपको packer से ये पता लग गया कि packer किस तरीके से काम, मेरा मत, मतलब सिर्फ ये प्रोडक्शन रेडी स्क्रिप्ट नहीं है, ठीक है। और जो भी आपकी एक्सेस की सीक्रेट की देख रहे हैं, इनको ऐसे डिफाइन नहीं करते हैं, इनको वेरिएबल्स की तरह डिफाइन करते हैं, एनवायरमेंट वेरिएबल्स की तरह डिफाइन करते हैं। बट हमें स्टार्टिंग में ही हाई लेवल पे नहीं पहुंचना था, ठीक है। हमें चीजों को बेस से समझना था कि एक्चुअली में, मैंने आपको पिछली वीडियो में भी तीन चीज बताई थी packer के बारे में, बिल्डर, प्रोविजनल, पोस्ट प्रोसेसर। इस वीडियो में हमने दो चीजें कवर करी, जो है बिल्डर और दूसरा है प्रोविजनल। पोस्ट प्रोसेसर मैं बताऊंगा आपको जब हम प्रोडक्शन वाली बिल्ड कर लेंगे उसके बाद, ठीक है, क्योंकि ये प्रोडक्शन एनवायरनमेंट में यूज नहीं होता है, क्योंकि प्रोडक्शन एनवायरनमेंट में कन्वर्जन नहीं अलाउ करते हैं। एंटरप्राइज बोलता है कि, ऑर्गेनाइजेशन बोलते हैं नहीं मुझे प्रोडक्शन में कोई भसड़ नहीं चाहिए, मेरे को भाई सीधे सीधे तुम नई स्क्रिप्ट बनाओ, ठीक है। तो ये चीज होती है। बाकी अगर आपको कोई भी क्वेश्चन है packer के रिलेटेड, या मैं इस वीडियो में किसी कंसेप्ट को नहीं कवर कर पाया, आपको लग रहा है आपको कोई भी डाउट है, तो भाई आप प्लीज कमेंट में मेंशन करो, मैं कोशिश करूंगा जल्द से जल्द रिप्लाई देने का, ठीक है। और बाकी मैं एक वीडियो बनाऊंगा अभी, इसी के बाद मैं एक वीडियो डालूंगा कि कैसे आप कोई भी पैकेज या कोई भी सॉफ्टवेयर जल्दी से जल्दी अपने कंप्यूटर सिस्टम पे विंडोज एनवायरनमेंट में कैसे इंस्टॉल कर सकते हो। और ये बेस्ट और एफिशिएंट मेथड है, इससे बेस्ट मेथड मेरे को कुछ नहीं लगा। आपको गूगल करने तक की भी जरूरत नहीं है, सिर्फ एक कमांड और आपका पैकेज इंस्टॉल, आपका सॉफ्टवेयर इंस्टॉल, ठीक है। उसके लिए मैं नेक्स्ट वीडियो बनाऊंगा। और कोई इतना हैवी सॉफ्टवेयर नहीं है कि आपका सिस्टम नहीं उठा पाएगा। आपके सिस्टम में मैं बोल रहा हूँ अगर दो जी बी भी रैम है तो भी डाल लेना, ठीक है। बहुत ही अच्छा है, मैं इसको काफी यूज करता हूँ, ठीक है। तो मैं इसका उसका लिंक, वीडियो का लिंक भी डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। और अगर आप लोगों को नहीं पता है कि Ansible क्या होता है, ठीक है, जो हम अपने प्रोविजनर्स में यूज कर सकते हैं, और आपको बेसिक्स क्लियर करना है अपने Ansible का, तो मैं उसके भी वीडियो का लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, ठीक है। और packer क्या होता है, इस सेशन पे आने से पहले जो मैंने what is packer वाली वीडियो बनाई है, प्लीज उससे एक बार गो थ्रू हो जाए, क्योंकि और मैं उसका लिंक भी डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, ठीक है। क्योंकि अगर आपका वहां से, क्योंकि ये दो वीडियोस ऐसी जो मैंने बनाई है, इनका मेन मोटिव सिर्फ यही है कि मैं आपका कंसेप्ट क्लियर कर पाऊँ। उसके बाद तो आप कुछ भी स्क्रिप्ट बनाओगे, अगर आपके एक बार बेस क्लियर हो गया ना, चीजें को पढ़ना आ गया आप पे कि क्या फ्लो है किसी टूल का, कैसे स्क्रिप्ट लिखी जाती है, क्या ऑटोमेशन है, ऑटोमेशन में लोग गलती क्या करते हैं। मैं इसलिए जानबूझ के गलती करता हूँ आपके सामने। मैंने अभी दिखाया ना, मैंने हाइफन वाई लगाना भूल गया, मैंने बोला कि इसके अंदर गलती है। तो ये छोटी छोटी चीजें जो लगती बड़ी बेकार सी हैं कि यार ये तो बड़ी फुद्दू सी चीज है, बट ये बहुत बहुत बड़ा इशू क्रिएट कर देती है जब आप प्रोडक्शन में होते हो ना, और जब आपकी पाइपलाइन चलती है, सी आई सी डी पाइपलाइन चलती है, सब चीजें चलती है, उसमें एक इसी हाइफन वाई की वजह से कोई ऐसा एरर आएगा, आप उस एरर को फिगर आउट ही नहीं कर पाओगे, आपको पता ही नहीं लगेगा। तो ये सब चीजें हैं और इन सब चीजों का ध्यान रखिए, इसीलिए मैं ये सारी चीजें आपसे बता रहा हूँ। ये थोड़ा टाइम ले रहा है स्टॉप होने में, ठीक है। ओ ये स्टॉप हो चुका है, वो ए एम आई बना रहा है, sorry A M I pending state में। जैसे ही ए एम आई बन जाएगी बस फिर हमारा काम कंप्लीट हो जाएगा, ठीक है। और इसके बाद मैं वीडियो बनाऊंगा कि कैसे हम यही nginx के ऊपर ही, अगर आप चाहते हो, मैं भी दो तीन दिन लूंगा इसको बनाने के बीच में, इतने आप कमेंट्स में मेंशन कर देना कि मैं प्रोडक्शन रेडी जो स्क्रिप्ट बनाऊं वो कोई और टू कोई कुछ और चीज पे आप बनवाना चाहते हो तो वो बस कमेंट्स में मेंशन कर देना, वरना मैं इसी nginx के सेटअप को ही प्रोडक्शन रेडी बिल्ड बन स्क्रिप्ट बना के आपको दिखाऊंगा कैसे हम वेरिएबल्स वगैरह यूज करते हैं, ठीक है। फिर उसके बाद हम packer में देखेंगे कि कैसे हम पोस्ट प्रोसेसर्स और डेटा सोर्सेज हम यूज करते हैं, बस फिर हमारा packer खत्म। उसके बाद अगर आप चाहते हो कि मैं प्रोविजनर में एंसिबल यूज करूं या ये सब चीजें यूज करूं तो उसका बता देना, मैं उसके ऊपर भी बना दूंगा, ठीक है। बट मेरा मोटिव सिर्फ ये था यहाँ पे आपको कंसेप्ट क्लियर होना चाहिए, चीजें कैसे काम करती हैं, क्योंकि अगर आप पे एंसिबल आता है तो आप सेल स्क्रिप्ट की जगह प्रोविजनर में एंसिबल भी लगा सकते हो, it's up to you, ठीक है। बट अगर मैं पहले से ही इस स्क्रिप्ट को बना के लाता और आपको सिर्फ पढ़ के बता देता तो उससे क्या होता है ना कि समझ में नहीं आता, ये नहीं पता लगता कि सामने वाले बंदे ने ये स्क्रिप्ट लिखी कैसे, हम इस चीज को कैसे ढूंढें। क्योंकि मैंने अभी आपने देखा ना कि जब हम यहाँ पे इसको ढूंढ रहे थे तो इसमें बहुत सारे एग्जाम्पल हैं। अब कोई भी बिगिनर होता है, कोई भी नया बंदा होता है, वो कंफ्यूज होता है। मैं भी कंफ्यूज होता था कि यार मैं ढूंढूं तो कैसे ढूंढूं, सामने वाले ने तो लिख के दे दी, वो एक दे देगा दो दे देगा, बट मैं इसको ढूंढूं तो कैसे ढूंढूं, ठीक है। अब हमारी ए एम आई बन चुकी है, अब ये सारी चीजों को स्टॉप कर रहा है और डीबग मोड मैंने